Hey everyone, मैं हूँ Jyoti another girl. Thank you so much for stopping by and finally finally आज के video में आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ best sunscreens for summer 2023। लगभग हर समर में मैं ये video शेयर करती हूँ आप सबके साथ और हर साल मैं ट्राई करती हूँ कुछ नए ऑप्शंस आप सबके सामने रखने का। तो लास्ट ईयर भी मैंने ऐसा video बनाया था, उसके पहले भी मैंने ऐसा video बनाया था। मैंने ट्राई करा है कि मैं उनको इस video में रिपीट ना करूं, बट ऐसा नहीं है कि वो sunscreens अच्छी नहीं है, वो sunscreens भी बहुत अच्छी हैं। तो अगर आप वो वीडियोस देखने में इंटरेस्टेड हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, आप देख लीजिएगा। बट चलिए फिलहाल देखते हैं कि इस साल मेरे top sunscreens में कौन कौन से sunscreens है। सारे SKIN TYPE के लिए मेरे पास कोई ना कोई sunscreen है and most of them are under rupees five hundred. तो मैंने ट्राई करा है कि ये video मैं अफोर्डेबल ही रखूं, इसमें जो भी चीज़ें हैं। चलिए अब फटाफट से video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले है मेरा लेटेस्ट ऑब्सेशन Dot & Key का Watermelon Cooling Sunscreen. ये sunscreen आता है SPF fifty with P A triple plus rating के साथ एंड ये sunscreen normal combination and oily skin के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी sunscreen है। मेरी एक्ने प्रोन स्किन है और इस sunscreen की वजह से मुझे कोई भी एक्ने पिंपल्स नहीं निकले हैं। ये sunscreen ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है। Let me show you the texture of this. तो जेल बेस्ड टेक्सचर है इसका और ये बहुत ही ईजिली स्किन में अब्जॉर्ब हो जाती है। लाइक लेस देन थर्टी सेकेंड्स में ये मेरी स्किन में अब्जॉर्ब हो जाती है। मैंने इस पर एक शॉर्ट video डाला था तो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, जहाँ पे मैंने इसका एप्लीकेशन दिखा है, आप चेक कर लीजिएगा। तो लेस देन थर्टी सेकेंड्स में ये मेरी स्किन पे अब्जॉर्ब हो जाती है, कोई भी white cast नहीं छोड़ती है। ऑलमोस्ट एक कंफर्टेबल मैट फिनिश में मेरी स्किन में सेटल होती है और ना चिप चिप है ना ऑयली है, कुछ भी नहीं है। लंबे टाइम तक मेरी स्किन मतलब फ्रेश लगती है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, यूवीए यूवीबी दोनों रेज से प्रोटेक्ट करेगी। साथ ही साथ में इसमें ब्लू लाइट प्रोटेक्शन भी है, मतलब कि जो हमारे स्क्रीन से फ़ोन, लैपटॉप, टैब, इन सबसे जो रेज निकलती है वो भी स्किन को हार्म करती है, तो उससे भी हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करती है और फ्रेग्रेंस फ्री भी है। तो अगर आपकी स्किन फ्रेग्रेंस इरिटेट होती है तो ये एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। इसका नाम है कूलिंग sunscreen, बट ऐसा नहीं कि इसको लगा के ऐसा कूलिंग सेंसेशन मिलेगा, ऐसा एक्सपेक्ट मत करिएगा। बट यस, इसको लगाने से स्किन काफ़ी like calm down and soothe soothe लगता है, स्किन को ये अच्छे से सूद करता है। तो काफ़ी अच्छी है for normal combination and oily skin. Dry skin पे भी अभी आती हूँ। ड्राई स्किन के लिए है मेरे पास इसी ब्रांड का Dot & Key का ही है vitamin C plus E super bright sunscreen. Oily skin भी इसको यूज कर सकती है, बट I feel कि ये नॉर्मल टू ड्राई वालों को summer में ज़्यादा अच्छे से सूट करेगा। इसमें भी S P fifty with P A triple plus rating है। तो इस सनस्क्रीन में vitamin C and we all know कि Vitamin C skin को ब्राइटन करने के लिए जाना जाता है। उसके अलावा ये सनस्क्रीन फ्रेग्रेंस फ्री ऑल्सो ये दोनों ही सनस्क्रीन हाइब्रिड सनस्क्रीन है, मतलब कि दोनों में ही केमिकल एंड फिजिकल फिल्टर्स का यूज करा गया है। ये सनस्क्रीन की जो कंसिस्टेंसी है ना, ये काफी ज्यादा रनी है, तो यही एक थोड़ा सा मुझे इसका कॉन लगता है। अदर देन that ये सनस्क्रीन बहुत ही लाइट वेट है, बहुत ही ईजिली फटाफट से like less than thirty seconds में स्किन में ब्लेंड हो जाती है। ब्लेंड होने के बाद कोई WHITE CAST नहीं छोड़ती है और स्किन को मेरी ये हल्का सा मॉइस्चराइज करती है। तभी मैं कह रही हूँ कि summer में इसको नॉर्मल टू ड्राई स्किन वाले ज़्यादा इंजॉय करेंगे। अगर आप ऑयली स्किन वाले हैं, कॉम्बिनेशन स्किन वाले और इसको यूज़ करना चाहते हो तो मैं सजेस्ट करूंगी कि आप मॉइस्चराइजर स्किप कर दीजिए। तब अगर आप इसको यूज़ करोगे ना तो आपको बिल्कुल सही लगेगा, मतलब मस्त काम करेगा आपके। लेकिन अगर आप मॉइस्चराइजर के ऊपर इसको लगा रहे हो तो ये हल्का सा स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है। तो it is like, uh, more suitable for people who have normal to dry skin, but lightweight है, ऐसा चिपचिपापन या कोई ग्रीसीनेस नहीं है, ना ही स्किन पे लगाते ही पसीने आने लगते हैं, कोई WHITE CAST नहीं देती, स्किन को ऐशी या ग्रे नहीं करती है। तो really really good sunscreen. Next sunscreen है एक्वालॉजिका की ये क्लियर प्लस सनस्क्रीन। ये भी S P fifty plus and P A triple plus rating के साथ आती है और अगेन ये भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन है। ये सनस्क्रीन मुझे बहुत अच्छी लगती है मेरी एक्ने प्रोन स्किन के लिए, क्योंकि इसमें यूज करा गया है salicylic acid and green tea. दोनों ही जो इंग्रेडिएंट्स हैं हम सबको पता है कि एक्ने प्रोन स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। सैलिसिलिक एसिड एक्ने को ट्रीट करने में, उनको रिड्यूस करने में बहुत अच्छा काम करता है। Green tea full of antioxidant होता है, स्किन को सूद करने का, प्रोटेक्ट करने का बहुत अच्छा काम करता है। इस सनस्क्रीन के कंसिस्टेंसी टेक्सचर की बात करूं तो ये एक जेल बेस्ड सनस्क्रीन है, ट्रांसपेरेंट है और बहुत ही फटाफट से स्किन में ब्लेंड हो जाती है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है और इसको लगाने के बाद स्किन मेरी काफ़ी स्मूथ फील होती है, तो ऐसा स्मूथ कैनवस जैसी फील होती है, तो बड़ा अच्छा लगता है इसको अप्लाई करने के बाद। एंड, uh, कोई WHITE CAST नहीं छोड़ती है, लाइट वेट है, ऑयली चिपचिपी नहीं है, कोई ऑयलीनेस नहीं देती स्किन को। तो ये बेसिकली आपका कह लीजिए कि summer में normal combination oily and acne prone skin के लिए काफी ज्यादा अच्छी सनस्क्रीन है। नेक्स्ट सनस्क्रीन सारी की सारी स्किन टाइप वालों के लिए है और वो है द डर्मा को की hyaluronic acid sunscreen aqua gel. ये बॉटल मेरी खत्म हो गई और अब मैं ये ट्यूब इसके यूज कर रही हूँ। ये एक अमेजिंग अमेजिंग सनस्क्रीन है। मैंने इसके बारे में मेरे बहुत सारे वीडियोस में बात करी है। ये लाइक जेल बेस्ड टेक्सचर है इसका और ये बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, इतने फटाफट से स्किन में ब्लेंड होती है और अप्लाई करने के बाद आपको फील भी नहीं होगा कि आपने सनस्क्रीन लगाया। बट इसकी अच्छी चीज़ ये है कि स्किन को हाइड्रेट करती है, एट द सेम टाइम ये स्किन में ना इतनी कंफर्टेबली सेटल हो जाती है, ये मैट फिनिश में सेटल नहीं होगी, ना ही ये स्किन को ऐसा कोई मॉइस्चराइज करेगी। ये अच्छे से, बहुत ही अच्छे से स्किन में सेटल हो जाती है ना। मतलब अगर आपकी ड्राई स्किन है तो भी आप ये सनस्क्रीन इंजॉय करोगे, अगर आपकी ऑयली स्किन है लाइक मी तो भी आप ये सनस्क्रीन इंजॉय करोगे, एक्ने प्रोन सेंसिटिव स्किन है तो भी आप ये सनस्क्रीन इंजॉय करोगे। बता दो इस सनस्क्रीन में S S P F fifty with P A four times plus rating है। ये भी एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन है, फ्रेग्रेंस फ्री सनस्क्रीन है, लाइट वेट है, इजीली ब्लेंड हो जाती है, कोई भी वाइट कास्ट नहीं देती। इसमें हाइलुरोनिक एसिड है जो कि स्किन को हाइड्रेट करता है, विटामिन ई है जो कि सन से प्रोटेक्ट करने काम करता है, और ये भी एक हाइब्रिड सनस्क्रीन है। इसमें भी फिजिकल एंड केमिकल दोनों फिल्टर्स का यूज करा गया है। नेक्स्ट सनस्क्रीन है फिक्स डर्मा की shadow S P F thirty plus gel. ये sunscreen combination oily and sensitive skin के लिए बहुत ही अच्छी सनस्क्रीन है। ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन है, साथ ही साथ में ये भी एक हाइब्रिड सनस्क्रीन है, मतलब इसमें भी केमिकल एंड फिजिकल दोनों फिल्टर्स का यूज करा गया है। और इसका नाम ही है जेल, तो इसकी भी जेल बेस्ड कंसिस्टेंसी है और ये स्किन में मैट फिनिश में सेटल होती है, बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है, नॉन ग्रीसी है, नॉन ऑयली है, कोई भी वाइट कास्ट नहीं छोड़ती है, वाटर रेजिस्टेंट भी है। तो अगर आप लाइक स्विम वगैरह करने जा रहे हो तो भी आप ये सनस्क्रीन अप्लाई कर सकते हो, जिम जा रहे हो तो भी आप इनफैक्ट आप उन जो भी मैंने पहले भी दिखाई उनमें से भी आप कोई भी अप्लाई कर सकते हो, बट ब्रांड ने स्पेसिफिकली मेंशन कराया कि ये वाटर रेजिस्टेंट है। That's why I am saying कि अगर आप जिम जा रहे हो या कोई वाटर एक्टिविटी कर रहे हो तो भी आप ये सनस्क्रीन को अप्लाई कर सकते हो। सेंसिटिव स्किन के लिए ये सनस्क्रीन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बट अगर आपकी skin oily combination acne prone है तो भी आप आराम से इस सनस्क्रीन को यूज कर सकते हो। ऑल्सो अगर बहुत ज़्यादा ह्यूमिड वेदर है ना, उस वेदर में भी ये सनस्क्रीन काफ़ी अच्छा काम करती है। नेक्स्ट सनस्क्रीन है डॉक्टर शेड्स की vitamin C and ceramide sunscreen. ये सनस्क्रीन आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग है, बहुत सारे लोग इसके बारे में बात करें। I believe कि मैंने लास्ट ईयर वाले video में इसको इंक्लूड करा था, बट क्योंकि मैंने इसको दो तीन बार रीपर्चेज करा एंड ये बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है इस टाइम पे, तो मैंने इस video में भी इसको इंक्लूड किया है। तो ये जो सनस्क्रीन है आई फील कि समर में ड्राई स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं एंड ऑयली स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, और इन बिटवीन जितनी स्किन टाइप्स आती है सारे स्किन टाइप वाले यूज़ करते हैं, स्पेशली सेंसिटिव स्किन वाले इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं। तो ये sunscreen S P fifty with P A triple plus rating के साथ आती है। इसमें विटामिन सी का यूज़ करा गया और साथ में सेरेमाइड्स का यूज़ करा गया। तो अगर आपका स्किन बैरियर डैमेज्ड है या वीक है ना, तो ये सनस्क्रीन काफ़ी अच्छी, क्योंकि इसमें सेरेमाइड का यूज़ कर गया। सेरेमाइड स्किन बैरियर रिपेयर करने का काफ़ी अच्छा काम करते हैं। ये सनस्क्रीन भी जेल बेस्ड है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट है, लगाओ तो स्किन में कह लीजिए एटलीस्ट मेरी स्किन में ये ना ही मैट फिनिश में सेटल होती है, ना ही ऐसा कोई मतलब मॉइस्चराइज करती है, काफ़ी अच्छे से स्किन में सेटल होती है। That's why I am saying कि गर्मियों में कोई भी स्किन टाइप वाले इसको आराम से यूज़ कर सकते हैं और स्किन काफ़ी हाइड्रेटेड फील होती है और स्किन को ये बहुत ही एक सूदिंग एंड कामिंग इफेक्ट देता है। तो really good sunscreen, easily blend हो जाती है, लाइट वेट है। जितनी भी सनस्क्रीन है समर में तो सबको यही चाहिए ना कि लाइट वेट हो, इजीली ब्लेंड हो जाए, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़े, चिपचिपी ना हो, ऑयली ना हो। तो ऑब्वियसली मैंने जितनी सनस्क्रीन इस video के लिए चूज करी है वो सारी ऐसी ही ऐसी है, बट फिर भी मैं बोल दे रही हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन न रह जाए कि दी ने इस सनस्क्रीन के बारे में ऐसा नहीं बोला, हम्म, कहीं है ऐसा तो नहीं कि लाइट वेट नहीं है। That's why I am saying कि लाइट वेट भी है और इजीली ब्लेंड भी हो जाती है। समर में I think कोई भी SKIN TYPE वाले इसको आराम से यूज कर सकते हैं, स्पेशली सेंसिटिव स्किन एंड जिनका जो बैरियर है वो डैमेज या वीक है। Okay, now let's talk about a tinted sunscreen, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो डेली बेसिस पे कोई मेकअप नहीं लगाना चाहते, बीबी क्रीम फाउंडेशन नहीं लगाना चाहते हैं, टिंटेड सनस्क्रीन लगाना चाहते हैं। मुझे रिसेंटली इंस्टाग्राम पे भी किसी ने टिंटेड सनस्क्रीन के बारे में पूछा था और जो मतलब मैंने अभी तक दो टिंटेड सनस्क्रीन ट्राई कर ली, एक डर्माको की ट्राई करी और रिक्विल की ट्राई करी। रिक्विल वाली मुझे कुछ ऐसी खास नहीं लगी, बट the Dermaco वाली मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। मैंने लास्ट ईयर भी इसको काफ़ी यूज़ करा था। तो ये जो द डर्माको की टिंटेड सनस्क्रीन है ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है अगर आप एक टिंटेड सनस्क्रीन देख रहे हो। इसका जो शेड है वो यूनिवर्सल शेड है एंड I feel कि कोई भी स्किन टोन को ये अच्छे से सूट कर जाएगी। ये एक मिनरल सनस्क्रीन है और ये SPF 60 with PA 4 times plus rating के साथ आती है, तो काफ़ी हाई प्रोटेक्शन के साथ आती है एंड ये एक मिनरल सनस्क्रीन है। तो अगर आप उनमें से हो जो एक मिनरल टिंटेड सनस्क्रीन देख रहे हो तो डेफिनेटली आप इसको ट्राई कर सकते हो। ये एक सिलिकॉन बेस्ड सनस्क्रीन है, तो स्किन पे लगाना, जैसे लगाने के बाद कैसे प्राइमर अगर आप स्किन पे लगा तो कैसे स्किन स्मूथ सी लगती है, तो इसको भी लगाने के बाद ना स्किन स्मूथ सी लगती है। और ये क्योंकि एक टिंटेड सनस्क्रीन है तो स्किन को एक अच्छा सा टिंट देती है और हल्की हल्की सी कवरेज देती है। अगर आप डेली बेसिस पे मेकअप नहीं करना चाहते हो बट फिर भी हल्की सी कवरेज चाहते हो तो ये सनस्क्रीन यूज कर सकते हो। आपका सनस्क्रीन का भी काम हो जाएगा और स्किन पे हल्की फुल्की सी कवरेज भी मिल जाएगी। तो समर में I feel कि normal combination and oily skin वाले ये सनस्क्रीन को आराम से यूज कर सकते हैं। इसमें हाइलुरोनिक एसिड का भी यूज करा गया है तो ये स्किन को अच्छे से हाइड्रेट भी करती है और मतलब कि ऐसा नहीं है कि ड्राई ड्राई सा स्किन को फील कराएगी, काफी अच्छा कंफर्टेबल मैट फिनिश में ये सेटल होती है। सो या ये थी मेरी list of top sunscreen summer 2023। इनमें से आपने कोई भी सनस्क्रीन यूज करी है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। कोई भी सनस्क्रीन आप परचेज करना चाहते हो इनमें से तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। इनके अलावा आपकी कौन सी फेवरेट सनस्क्रीन है वो जरूर कमेंट करके बताइएगा। और बस आज के video के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए stay tune, take care and cheerio.